Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. So guys, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंसी में पीरियड्स है वो आते हैं या फिर कैसे आप implantation bleeding को पीरियड समझने की गलती करते हैं। पीरियड्स और प्रेगनेंसी को लेकर महिलाओं के मन में कई सवाल होते हैं और इन्हीं में से एक सवाल यह भी है कि क्या प्रेगनेंसी में पीरियड्स आते हैं। तो महिलाओं के मन में यह सवाल इसलिए भी आता है कि कई बार प्रेगनेंसी में पीरियड रुक जाते हैं तो कई बार प्रेगनेंसी के दौरान हल्की ब्लीडिंग होती है, जिसे कुछ महिलाएं पीरियड्स समझ लेती हैं। गर्भावस्था के दौरान हल्की ब्लीडिंग या फिर स्पॉटिंग होना नॉर्मल है, जो बहुत से कारणों से हो सकती है। ज़्यादातर महिलाएं अपने पीरियड्स ना होने से यह अंदाज़ा लगाती है कि वो प्रेग्नेंट है। प्रेगनेंसी और पीरियड्स को बायोलॉजिकल तरीके से समझा जाए तो एक समय पर केवल एक ही चीज़ हो सकती है और ये पॉसिबल नहीं है कि पीरियड्स और प्रेगनेंसी दोनों एक ही समय पर हो। तो आज के इस वीडियो में हम पूरा डिटेल से इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि कैसे आप implantation bleeding को पीरियड समझने की गलती करते हैं या फिर कैसे आप हल्की ब्लीडिंग को पीरियड समझने की गलती करती हैं और गर्भावस्था के दौरान पीरियड्स आते हैं या फिर नहीं आते हैं, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो वीडियो है वो काफ़ी यूज़फुल है महिलाओं के लिए, पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। तो चलते हैं वीडियो में और जानते हैं इस यूज़फुल टॉपिक पर full detail. So let's get started. तो सबसे पहले हम जानते हैं कि क्या आपको प्रेगनेंसी के दौरान पीरियड्स हो सकते हैं। तो इस सवाल का बायोलॉजिकली उत्तर यह है कि नहीं, आपके शरीर के लिए यह संभव नहीं है कि जब आप प्रेग्नेंट हो तो उस दौरान आपको पीरियड्स हो। यदि आप गर्भवती है तो इसका मतलब है कि आपके अंडे फर्टिलाइज हो चुके हैं और आपका गर्भाशय बच्चे के लिए तैयार हो रहा है। पीरियड केवल उसी कंडीशन में होते हैं जब आपके अंडे अनफर्टिलाइज होते हैं और आपका गर्भाशय को बच्चे के लिए तैयार होने की आवश्यकता नहीं होती है। तो implantation bleeding को कैसे आप पीरियड समझने की गलती करते हैं? तो कुछ मामलों में यह संभव है कि फर्टिलाइज एग लगभग उसी समय जिस दौरान आपके पीरियड्स होने वाले होते हैं गर्भाशय में इम्प्लांट किया जाता है। तो जैसे ही अंडा गर्भाशय की लाइनिंग में समाता है तो यह पॉसिबल है कि आपको हल्की स्पॉटिंग और वजाइना से वाइट डिस्चार्ज हो सकता है, जो मुख्य रूप से यूट्रस वॉल के मोटे होने के कारण होता है। कई महिलाएं implantation bleeding से कंफ्यूज हो जाती है, जिसमें हल्की स्पॉटिंग हो सकती है जो पीरियड के दौरान होने वाली नॉर्मल ब्लीडिंग के मुकाबले कम होती है।
तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कैसे हल्की ब्लीडिंग को आप पीरियड समझने की गलती कर सकते हो। तो ऐसे कई सारे कारण होते हैं जिनकी वजह से आपको स्पॉटिंग या फिर ब्लीडिंग हो सकती है और इसे प्रेगनेंसी के शुरुआत में पीरियड्स के दौरान होने वाली ब्लीडिंग समझने की गलती हो सकती है। तो एक होती है ब्रेक थ्रू ब्लीडिंग। आपका शरीर मासिक चक्र की शुरुआत में प्रोजेस्टेरोन जैसे हार्मोन को रिलीज करता है और जब आप प्रेग्नेंट होती है तो इस हार्मोन का लेवल बढ़ जाता है, जो यह आपके पीरियड्स को रोक देता है। हालांकि कभी-कभी ऐसा होता है जब हार्मोन का लेवल पर्याप्त नहीं होता है और यह उसी समय के आसपास ब्रेक थ्रू ब्लीडिंग का कारण बनता है, जिसे आप पीरियड समझने की गलती करते हैं। दूसरा रीजन है एक्टोपिक प्रेगनेंसी। जब फर्टिलाइज अंडा फैलोपियन ट्यूब या यूट्रस में गलत तरीके से इम्प्लांट होता है तो इसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहा जाता है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी के लक्षणों में से एक योनि से हैवी ब्लीडिंग और उसके साथ साथ पेट और पेल्विक में दर्द होता है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी को डिसॉल्व करने या फिर सर्जरी के जरिए निकालने की ज़रूरत होती है। अगला जो कारण होता है birth control pills. Birth control pills के कारण शरीर में हार्मोनल परिवर्तन होते हैं। यदि आप बर्थ कंट्रोल पिल्स बंद करने के बाद तुरंत गर्भवती हो जाती है तो आपको स्पॉटिंग या फिर हल्की ब्लीडिंग दिखाई दे सकती है। इसके अलावा मिसकैरेज। मिसकैरेज तब होता है जब बच्चे के साथ कोई विकास संबंधी समस्या होती है। यह भारी ब्लीडिंग और क्रैम्प के साथ में होता है। अगला जो कारण है प्लेसेंटा संबंधी समस्या के कारण ब्लीडिंग। प्लेसेंटा से जुड़ी कुछ ऐसी स्थिति हो सकती है जो विशेष रूप से दूसरे और तीसरे महीने में वजाइना से ब्लीडिंग का कारण बनती है। प्लेसेंटा प्रेविया एक ऐसी स्थिति है जहां प्लेसेंटा सर्विक्स को आंशिक या पूरी तरह से बंद कर देता है। एक और स्थिति है प्लेसेंटा अबॉर्शन, जिसमें नाल यूट्रस वॉल से अलग हो जाती है, जिसके कारण हल्की ब्लीडिंग हो सकती है, जिससे आपको प्रेगनेंसी के दौरान पीरियड्स होने का शक हो सकता है। तो ये कुछ कारण थे जिससे गर्भावस्था के दौरान ब्लीडिंग हो सकती है। तो ये संभव नहीं है कि आप एक ही समय पर गर्भवती भी हो और आपको पीरियड भी हो। इसके अलावा गर्भावस्था और पीरियड दोनों के दौरान क्रैम्प, पेट में दर्द या चिड़चिड़ापन आदि लक्षण भी कॉमन होते हैं। तो गर्भावस्था के दौरान मामूली ब्लीडिंग और स्पॉटिंग आम बात है और शायद ही इसमें आपको या बच्चे को कोई नुकसान हो सकता है। यदि आप प्रेग्नेंट हैं और आपको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है तो इससे प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम हो सकती है, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए और मेडिकल हेल्प लेनी चाहिए। सो गाइज़, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप मेरा आज का वीडियो है वो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहे। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।